Hello friend, welcome back to my channel Archana kitchen and blog में आपका बहुत बहुत स्वागत है। तो फ्रेंड, ये जो यम्मी और डिलीशियस डिफरेंट सा नाश्ता आप देख रहे हैं ना, ये बच्चे तो बच्चे बड़ों को भी बहुत ज़्यादा पसंद आने वाला नाश्ता है। बच्चे तो आपसे बार बार बनवा बनवा करके खाने वाले हैं इसे, क्योंकि उन्हें इतना ज़्यादा ये पसंद आने वाला है। तो चलिए देखते हैं कि ये जो आज मैं ये नाश्ता बना रही हूँ बिल्कुल डिफरेंट सा, ये बना कैसे है। तो इसे बनाने के लिए हम यहाँ पर लिए हैं paneer. तो एक पाव paneer है फ्रेंड, और उसमें हम डाल रहे हैं दो चम्मच कॉर्नफ्लोर डाले हैं, जिससे कि हमारा paneer क्रिस्पी बनेगा। और फ्रेंड बता दूँ कि मैं ये वाला नाश्ता बनाने वाली नहीं थी, लेकिन बस कुछ चीज़ें सामने दिख गई और मेरा आज का ये इजी सा नाश्ता बन कर के रेडी हो गया। तो चलिए कॉर्नफ्लोर जो है कि दो चम्मच लिए हैं, उसमें जीरे का पाउडर लिए हैं, लाल मिर्च का पाउडर है और थोड़ा सा काली मिर्च है। और यहाँ पर हम ले रहे हैं शेजवान की चटनी। तो फ्रेंड अगर आपके पास ये सेजवान तीखी शेजवान की चटनी है, अगर आपके पास ये नहीं होगा तो यहाँ पर आप थोड़ा सा लाल मिर्च का पाउडर बढ़ा लीजिएगा या फिर हरी मिर्च को कूट के डाल लीजिएगा। और यहाँ पर हम डाले हैं सोया सॉस आधा चम्मच, और आधा चम्मच ही हमें यहाँ पर paneer चिल्ली सॉरी चिल्ली लेना, चिल्ली सॉस लेना है, आधा ही चम्मच लीजिएगा। मेरा थोड़ा ज़्यादा चम्मच में गिर गया था तो मैं उसे डाल ली हूँ, लेकिन आप थोड़ा सा कम लीजिएगा। टेस्ट अकॉर्डिंग नमक डाल दीजिएगा। थोड़ा सा यहाँ पर हम डाल रहे हैं, ये मेरे पास paneer चिल्ली का मसाला है वो हम डाल रहे हैं। और मैं बनाने भी paneer चिल्ली जा रही थी, बट बन कुछ और गया। तो फ्रेंड मैं सोची नहीं थी कि आज मैं ये नाश्ता बनाऊंगी। अगर आपको इस तरह का नाश्ता ये वाला बनाना होगा ना, तो आप paneer को थोड़ा सा बड़े टुकड़ों में कट करिएगा तो बहुत अच्छा बनेगा फिर। तो चलिए इसे 10 मिनट के लिए आपको होल्ड करने के लिए रखना है, जिससे कि हमारा नमक वगैरह paneer में अच्छी तरह से अंदर तक घुल जाए। तो 10 मिनट मेरा हो गया था और सामने मेरा बनाने जा रही थी chawmeen. तो chawmeen मेरा सामने रखा हुआ था, तो बस मुझे आइडिया मिल गया कि चलो अब कुछ डिफरेंट करते हैं इसके साथ। तो यहाँ पर मैं क्या कर रही हूँ कि ये जो chawmeen है इसे मैं बस paneer में ऐसे ही लपेट दूँगी। ये बहुत इजीली लपट जाता है फ्रेंड, आप और भी अच्छी तरह से इसे कर सकते हैं। तो पूरा बिल्कुल अच्छे से कर दीजिएगा और लपेट लीजिएगा। ये इतने लंबे लंबे होते हैं कि बहुत अच्छे से ये लपट भी जाते हैं और खुलते भी नहीं हैं। और आपको किसी और चीज़ में इसे स्लरी में डिप करने की भी ज़रूरत नहीं है।
तो मैं लगभग मेरे पास जितने ही paneer है मैं सब में ऐसे मतलब chawmeen को लपेट लूँगी। मैं पहले एक लपेटी तो मुझे बहुत अच्छा लगा, तो मतलब देखने में लुक वाइज भी अच्छा लग रहा था और किसी गेस्ट के सामने परस दीजिए तो वो भी कहेगा अरे वाह ये क्या चीज़ है। तो बस मैं सारे ही अपने paneer में इस तरह से chawmeen को लपेट दी हूँ। अब बस इसे हम फ्राई करेंगे। तो paneer चिली तो मेरा आज नहीं बना है, chawmeen की एक अलग रेसिपी हो गई है paneer और chawmeen की, और जो कि बहुत मतलब खाने में भी बहुत ज़्यादा टेस्टी लग रहा था, क्रंची बहुत ज़्यादा था। तो अब इसे एक एक करके मैं फ्राई कर ले रही हूँ अपना। और जब इसमें जब कढ़ाई में फ्रेंड डालिएगा ना ये टिक्की को, तो आपका आंच तेज़ रहना चाहिए, नहीं तो अगर धीमे धीमे आंच पे अगर आप डाल देंगे ना तो इसका जो chawmeen हम इसमें paneer में लपेटे हुए हैं ना ये खुल जाएगा आपका। तो इसलिए जब डालिए तो आंच को तेज़ रखिए, मतलब ऑयल को थोड़ा हीट गर्म रहने दीजिएगा और उसके बाद बिल्कुल कम करके इसे क्रिस्पी होने तक आप सेक लीजिएगा, जितना आपको क्रिस्पीनेस रखना है, जितना आपको पसंद है। और ये बहुत जल्दी बन भी जाता है और इसमें कोई भी झंझट नहीं है। बिल्कुल लुक वाइज भी ये देखने में बहुत अच्छा लग रहा था। तो बच्चे तो बच्चे पसंद करने वाले हैं, गेस्ट के ऊपर आपका एक अलग इम्प्रेशन भी इसे देख करके पड़ने वाला है। तो आप अपनी सिंपल सी चीज़ को भी कितना मतलब कि डिलीशियस बना सकते हैं, बस वही है। तो फ्रेंड अगर आपको मेरी आज की वीडियो पसंद आती है तो लाइक सब्सक्राइब ज़रूर करिएगा। चलिए अब नेक्स्ट रेसिपी देखते हैं। तो नेक्स्ट रेसिपी है बहुत ज़्यादा सिंपल, बट दोनों जब मिक्स हो गए तो बहुत ज़्यादा डिलीशियस बन गए। तो सेकंड रेसिपी मेरी chawmeen है फ्रेंड, जो कि आजकल क्या हर घर में बनती है, लगभग हफ्ते में चार दिन यही रेसिपी बनती है नाश्ते में। तो बच्चों को बहुत ज़्यादा पसंद आता है, चाहे टिफ़िन में दे दीजिए या फिर उनको मॉर्निंग में दीजिए ब्रेकफास्ट में, या फिर इवनिंग स्नैक्स टाइप में, बट उन्हें chawmeen खाना बहुत पसंद है बच्चों को। तो chawmeen हम पहले से उबाल लिए थे फ्रेंड, और उसमें थो दो चम्मच तेल और नमक डाल करके हम हमेशा इस तरह से मिक्स करके तब chawmeen बनाते हैं। इससे नमक बहुत अच्छी तरह से मिक्स हो जाता है chawmeen में। और chawmeen में डालने के लिए मेरे पास कुछ भी नहीं है, यही है, प्याज है, टमाटर और प्याज है, शिमला मिर्च है, बीन्स है और हरी मिर्च। आपके पास गाजर और पत्ता गोभी होगा तो ज़रूर से ऐड करिएगा फ्रेंड। मैं किसी और दिन chawmeen की बहुत मतलब कि डिलीशियस सी रेसिपी ज़रूर शेयर करूँगी, क्योंकि मैं chawmeen बहुत अच्छा बनाती हूँ। तो फ्रेंड इधर जो है कि चौ ये सब डाल करके उसको थोड़ा सा सॉफ्ट कर लीजिएगा। उसके बाद मैं ऐड करती हूँ इसमें ये मैगी का मसाला एक पैकेट ऐड की हूँ, जो कि मैं हमेशा करती हूँ।
और इसको डालने से चाउमीन का टेस्ट भी बहुत अच्छा लगता है, बिल्कुल मतलब कि मसालेदार एकदम आपकी चाउमीन बन करके रेडी हो जाती है। और फिर उसके बाद जब थोड़े से सॉफ्ट हो जाएँ तो आप इसमें अपना चाउमीन डाल दीजिएगा। और फिर उसमें जो भी कुछ आप ऐड करते हैं, मैं यहाँ पर थोड़ा सा चिली सॉस ऐड कर रही हूँ और थोड़ा सा ऐड करूँगी सोया सॉस। करीब दोनों ही कहें तो सोया सॉस भी वन थर्ड टेबल स्पून ही है और उतना ही मेरा चिली सॉस है, क्योंकि हम मैगी मसाला ऐड किए हुए हैं तो ज़्यादा की ज़रूरत नहीं है। और बहुत थोड़ा सा ही हम यहाँ पर टमाटो केचप डाल रहे हैं। बस अब इसमें और कोई भी चीज़ नहीं पड़ेगी, बस आप इसे मिक्स कर लीजिए अच्छे से और आपकी चाउमीन भी बन करके रेडी हो जाएगी। कहने को तो बहुत छोटी सी रेसिपी होती है, बहुत सिंपल सी होती है, बट सबकी जान हो जाती है ये। खा लीजिए तो एकदम मज़ा आ जाता है चाउमीन। तो इसे एक चम्मच से मतलब कलछी से नहीं मिक्स हो रहा था तो मैं दो, दोनों ही एक साथ लगा करके इस तरह से मिक्स कर रही हूँ। इससे बहुत दो चम मतलब चमचा ले लीजिए ना कलछी, तो बहुत अच्छे से चाउमीन हमारी मिक्स हो जाती है। तो फ्रेंड जब मतलब चाउमीन और मेरा आज का ये जो पनीर की टिक्की, paneer chow with paneer with chowmein tikki जो है, ये दोनों जब इस तरह से मिक्स हो गए थे ना तो वाकई में बहुत ज़्यादा डिलीशियस देखने में भी खाने में भी लग रहा था।